नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn Today. आइए जान लेते हैं अभी की बड़ी खबर मुख्य समाचार के बारे में। अभी की latest update के बारे में बात करेंगे, पूरी खबर विस्तार से देंगे। सच को सच कहेंगे, झूठ को झूठ कहेंगे, ना पक्ष ना विपक्ष, वनली निष्पक्ष। जो भी खबर मैं आपको देता हूँ ऑथेंटिक देता हूँ, आपको समझाने का प्रयास करता हूँ, हकीकत से रूबरू कराता हूँ, गुमराह होने से बचाता हूँ। इसलिए आप वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा। इस चैनल के माध्यम से आपको विभिन्न प्रकार की जानकारी दी जाती है। कोई स्पेशल भर्ती परीक्षा चैनल नहीं है या एक न्यूज़ चैनल है। इस चैनल के माध्यम से भर्ती परीक्षाओं से संबंधित जानकारी, आम जनता से संबंधित जानकारी, चुनाव से संबंधित जानकारी दी जाती है। यूपी, bihar, rajasthan, नई दिल्ली की स्पेशल खबरें होती हैं, इसलिए आप वीडियो को पूरा देखिएगा। वही खबरें दिखाई जाती हैं जो मोस्ट पॉपुलर होती हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा rajasthan की, लेकिन उससे पहले आप लोग वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी अगर आप प्रतिदिन चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के ऑल पर सेलेक्ट कर दें, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए, वीडियो को आप सबसे पहले देख पाएँ। पहली खबर है, संस्कृत विभाग में रीट शिक्षक भर्ती विज्ञप्ति निकलवाने, रीट भर्ती में पद बढ़ाने, कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती की विज्ञप्ति जारी करवाने और रीट भर्ती 2018 व नई फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड की विज्ञप्ति तथा पीटीआई भर्ती में पद बढ़ाने की मांग को लेकर शिक्षा मंत्री जी से मुलाकात किया गया है। आश्वासन क्या मिला है तो मैं आपको बता दूं कि कंप्यूटर अनुदेशक की जो भर्ती है वह इसी महीने में जारी करने की तैयारी चल रही है। इसी महीने में अन्य भर्तियों के लिए विचार चल रहा है। जल्दी आपको एक परीक्षा कैलेंडर देखने को मिलेगा। साथ साथ मैं आपको बता दूं, पटवारी भर्ती हुई, ग्राम विकास अधिकारी भर्ती हुई, इन सब भर्तियों में काम चल रहा है। ग्राम विकास अधिकारी भर्ती परीक्षा 15 अप्रैल के बाद कराने की तैयारी चल रही है। वैसे अभी इसके संबंध में एक और बैठक होगी। पटवारी परिणाम आपको इसी महीने के तीसरे या चौथे सप्ताह तक देखने को मिल सकता है, उस पर भी काम चल रहा है। तो जितनी भर्तियों का जिक्र किया गया है, कई मुद्दों पर मंत्री जी से बात की गई, शिक्षा मंत्री से बात की गई, उन्होंने आश्वासन दिया है और उन्होंने कहा है कि आपकी प्रक्रिया को जल्द से जल्द आगे बढ़ाया जाएगा। पदों की संख्या बढ़ाने को लेकर कुछ भी स्पष्ट जानकारी नहीं मिली है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि रीट शिक्षक भर्ती को लेकर जो चर्चाएं चल रही हैं कि पदों की संख्या बढ़ा दी जाए, पद बढ़ने वाले नहीं हैं। मुझे जो जानकारी मैं आपको बता रहा हूं, हाँ, एक और भर्ती आपको चुनाव से छः महीने पहले देखने को मिल सकती है। यहाँ पर देखिए एक और महत्वपूर्ण खबर है, बीएसटीसी अभ्यर्थियों ने फिर से उठाई मांग, हाईकोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती नहीं देने की मांग। कहा कि हिमाचल हाईकोर्ट में रिव्यू पिटीशन में मिली है राहत। 26 नवंबर 2021 के आदेश पर हिमाचल हाईकोर्ट ने लगा दी है रोक। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ लगा दी है रोक, तो ये खबर जी न्यूज़ की है। यहाँ पर देखिए जी न्यूज़ rajasthan की खबर है और बहुत ही बड़ी खबर है।
अगली अपडेट है, टेबलेट व स्मार्टफोन का वितरण नहीं। अब तक की सबसे बड़ी खबर है। जैसा कि आपको मालूम होगा कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने टेबलेट और स्मार्टफोन वितरण का ऐलान किया था। कुछ को दिए गए, कुछ को मतलब कि एक चौथाई हिस्सा भी नहीं पाया है, कुछ को दिए गए और बहुत लोग बाकी हैं। तो सभी के जहन में एक सवाल था, क्या चुनाव पीरियड के दौरान यानी कि आदर्श आचार संहिता लागू हो गई है तो क्या इसमें टेबलेट स्मार्टफोन मिलेगा? तो अब नहीं मिलेगा। जिला निर्वाचन अधिकारी के मुताबिक चुनाव प्रक्रिया के दौरान टेबलेट व स्मार्टफोन नहीं बांटे जाएंगे। जितने उपकरण आए थे उनका वितरण किया जा चुका है, यानी कि जितने आए थे उनका वितरण हो चुका है। जो लोग नहीं पाए हैं उनका क्या होगा? और मैं आपको बता दूं, इधर टेबलेट और स्मार्टफोन बांटे जा रहे हैं, उधर अखिलेश यादव के द्वारा लैपटॉप देने का ऐलान भी कर दिया गया है। तो जितने भी छात्र हैं उन्हें 2022 में सरकार बनने पर लैपटॉप दिया जाएगा। अब पहले जो लैपटॉप था उससे बेहतरीन लैपटॉप रहेगा, आप देखेंगे। फिलहाल किसकी सत्ता आती है, कौन क्या वितरण करता है, यह तो वक्त बताएगा। अगली अपडेट है कोरोना संक्रमण को लेकर। कोरोना संक्रमण से शिक्षकों की नियुक्ति पर लग सकता है ग्रहण। तो यह पटना की खबर है, bihar की खबर है। कोरोना संक्रमण के मौजूदा रफ्तार को देखते हुए राज्य के करीब सवा छः लाख शिक्षक पदों पर चल रही नियुक्ति की प्रक्रिया पर ग्रहण लगने के आसार हैं। जानकारों की माने तो सरकार के गृह विभाग द्वारा जारी दिशा निर्देशों के अनुपालन में भी इसकी घोषित गतिविधियों का निर्बाध संचालन नियम विरुद्ध होगा। सभी जानते हैं कि काउंसलिंग और नियुक्ति पत्र वितरण में भारी संख्या में अभ्यर्थियों की भीड़ जुटने वाली है और यह मौजूदा लागू शक्ति के विरुद्ध ही होगी। तो भर्ती प्रक्रियाओं पर असर हो सकता है, भर्ती प्रक्रिया स्थित हो सकती है। सत्रह से होने वाली काउंसलिंग पर भी सवाल उठ रहे हैं। एक और महत्वपूर्ण खबर लखनऊ की सबसे बड़ी खबर है, अखिलेश यादव के बयान को लेकर है। पूर्व मुख्यमंत्री सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा है कि पढ़ाई, रोजगार के साथ सिंचाई की मुफ्त सुविधा दी जाएगी। तो देखिए, जो रोजगार पर बात करें, जो किसानों की बात करें, जो युवा की बात करें, जो sarkari naukri की बात करें, जो आपके हक की बात करें, जो स्वास्थ्य सुविधाओं के बारे में बात करें, हमेशा उसी का साथ देना चाहिए। अगर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी बात करते हैं उनका साथ दीजिए, अखिलेश बात करते हैं उनका साथ दीजिए, और विपक्षी पार्टियों में बीएसपी भी बात करें तो उनका साथ दीजिए, लेकिन जो मूलभूत सुविधाओं के बारे में बात करें उसका साथ दीजिए। मैं तो खुले तौर पर कहता हूं कि उन्हीं का साथ देना चाहिए जो डेवलपमेंट विकास की बात करें, और चुनाव विकास पर होना चाहिए, ना कि जाति धर्म पर होना चाहिए। मैं बार बार कहता हूं, और मैं आपको बता दूं कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी ने 80 और 20 का आंकड़ा बताया है, तो आप लोग समझ सकते हैं कि 80 और 20 का आंकड़ा क्या है।
एक और महत्वपूर्ण खबर है, हाई स्कूल और इंटर में मानक 10 किलोमीटर का है, केंद्र बनाया 15 से 20 किलोमीटर दूर। तो जब मानक 10 किलोमीटर रेंज का है तो 15 से 20 किलोमीटर दूर सेंटर क्यों बनाया गया? जनपद के 30 से अधिक विद्यालयों ने तय परीक्षा केंद्रों की सूची पर आपत्ति। तो breaking News है, आपत्ति 13 जनवरी तक कर सकते हैं, इस पर विचार विमर्श होगा और सेंटर में परिवर्तन देखने को मिल सकता है। अगली अपडेट है यूपी टीईटी के प्रवेश पत्र को लेकर। सभी के जहन में एक सवाल है कि यूपी टीईटी की परीक्षा 23 जनवरी को हो पाएगी या नहीं। जैसा कि आपको मालूम हुआ कि कोरोना की रफ्तार लगातार बढ़ रही है और कर्मचारी 50% कर दिए गए हैं, यानी कि दफ्तर में 50% कर्मचारी काम करेंगे। जब 50% कर्मचारी काम करेंगे और कर्मचारियों की संख्या बहुत अधिक नहीं होती है, वहाँ पर कोरोना संक्रमण फैल सकता है। तो क्या यूपी टीईटी परीक्षा में कोरोना संक्रमण नहीं फैल सकता है? सभी के जहन में एक सवाल है, क्या परीक्षा होगी? तो एडमिट कार्ड आज जारी नहीं होगा, जैसा कि कई समाचार पत्रों में आप लोगों ने पढ़ा होगा। कारण भी बताया गया है कि मुफ्त सेवा देने के लिए अभी मुख्यमंत्री जी का निर्देश नहीं आया, शासनादेश नहीं मिला है। जैसे ही शासनादेश मिलेगा प्रवेश पत्र में अंकित कर दिया जाएगा, उसके बाद प्रवेश पत्र को रिलीज किया जाएगा। सवाल है, क्या कोरोना महामारी के कारण परीक्षाएँ फंस सकती हैं? तो अभी आपको थोड़ा और वेट करना पड़ेगा। आप अपनी तैयारी करते रहिए। तेईस तारीख को परीक्षा कराने की तैयारी पीएनपी की है। शासन से क्या निर्देश आता है वह देखने वाली बात होगी। हाँ, शुक्रवार या फिर सोमवार को एडमिट कार्ड जारी किया जा सकता है, शुक्रवार से लेकर सोमवार के बीच में। तो अगर परीक्षा स्थगित नहीं होती है तो एडमिट कार्ड आएगा, अन्यथा नहीं आएगा। तो अभी यह संशय बना हुआ है जब तक एडमिट कार्ड ना आ जाए। तो एडमिट कार्ड अगर आना होगा, जो जानकारी मिली है, शासन का निर्देश जो भी होगा, तो सोलह सोलह नहीं सत्रह तारीख तक आपको एडमिट कार्ड देखने को मिलेगा, यानी कि कल से लेकर सत्रह तारीख तक। और यहाँ पर एक और महत्वपूर्ण खबर है, जैसा कि 28 नवंबर के बारे में बताया गया पेपर लीक हो गया था, क्या अब की बार व्यवस्थाओं को चुस्त दुरुस्त किया गया है? नहीं, शासन प्रशासन को मुस्तैद रहना पड़ेगा, नहीं तो चुनाव का पीरियड है। अगर पेपर लीक हो गया फिर तो शासन सरकार की भी किरकिरी होगी और शासन प्रशासन अपना हाथ पांव खड़ा कर देगा, क्योंकि लगातार पेपर लीक होने की घटनाएं सामने आ रही हैं, तो इस पर विशेष ध्यान देना होगा। एक और महत्वपूर्ण खबर है शिक्षक भर्ती को लेकर। यहाँ पर भी टीईटी प्रवेश पत्र के संबंध में जानकारी दी गई है कि आज नहीं आएगा। और यहाँ पर उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के बारे में बताया गया है। परिषदीय प्राथमिक स्कूलों में उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती के अभ्यर्थियों ने आरक्षित वर्ग की गलत तरीके से अड़सठ सौ पदों पर भर्ती प्रक्रिया रोकने की मांग लेकर सोमवार को हाईकोर्ट में याचिका दायर की है। अड़सठ सौ पदों के लिए जारी चौथी सूची से असंतुष्ट ओबीसी और एससी अभ्यर्थियों का कहना है कि उनहत्तर हज़ार भर्ती में आरक्षित वर्ग की उन्नीस हज़ार से अधिक सीटें हैं, जिस पर घोटाला हुआ है, लेकिन सरकार मात्र अड़सठ सौ पदों पर घोटाला स्वीकार कर रही है। याचिका दाखिल करने वाले मुनेश मौर्य का कहना है कि पूर्व बेसिक शिक्षा महानिदेशक विजय किरण आनंद तथा वर्तमान में बेसिक शिक्षा परिषद के सचिव प्रताप सिंह बघेल ने कहा था कि इस भर्ती में एक सीट भी, एक भी सीट पर घोटाला नहीं हुआ, जबकि सरकार ने घोटाला स्वीकार कर सूची जारी कर दी है। तो अब कोर्ट में क्या होता है देखने वाली बात होगी। कोर्ट का जो निर्णय होगा वही सर्वमान्य होगा। अगली अपडेट है, दिल्ली में अगले आदेश तक निजी कार्यालय बंद कर दिए गए हैं। नई दिल्ली की अब तक की सबसे बड़ी खबर है। और दिल्ली में कोरोना के तेजी से बढ़ते संक्रमण को देखते हुए दिल्ली आपदा प्रबंधन प्राधिकरण ने निजी कार्यालयों और कर्मचारियों को लेकर नए दिशा निर्देश जारी किए हैं। दिल्ली में अब सभी निजी कार्यालय अगले आदेश तक बंद रहेंगे। सभी कर्मचारियों को वर्क फ्रॉम होम का पालन करना होगा। हालाँकि प्रतिबंधों में छूट प्राप्त कुछ कार्यालय खोले जा सकते हैं। तो अब तक की सबसे बड़ी खबर है। अभी लॉकडाउन नहीं लगेगा, ऐसा केजरीवाल जी ने पहले ही बता दिया है। एक और महत्वपूर्ण खबर है, आईईआरटी में शिक्षक भर्ती के आरक्षण रोस्टर पर सवाल, इलाहाबाद विश्वविद्यालय के छात्र संघ भवन पर फूंका निदेशक का पुतला। तो लगातार कई गड़बड़ियां देखने को मिल रही हैं। भर्ती का रोस्टर संस्थान से तय नहीं होता है या रोस्टर निदेशालय की तरफ से प्राप्त होता है। इसके बाद संस्थान विज्ञापन जारी कर उन पदों के सापेक्ष आवेदन मांगता है, ऐसा डॉक्टर विमल कुमार मिश्र निदेशक आईईआरटी का कहना है। एक और महत्वपूर्ण खबर है माध्यमिक शिक्षा परिषद की। माध्यमिक शिक्षा परिषद की ओर से 2022 के लिए परीक्षा केंद्रों की जो सूची है उसकी आपत्ति की तिथि 13 तारीख निर्धारित की गई है। दो सौ इक्यानवे केंद्र बनाए गए हैं प्रयागराज में, इनका निर्धारण ऑनलाइन किया गया है। एक और महत्वपूर्ण खबर है स्वामी प्रसाद मौर्य को लेकर, जैसा कि BJP में खलबली मच चुकी है और BJP के कद्दावर नेता जो कि बीएसपी में भी रह चुके हैं, बीएसपी से BJP में गए और BJP में मंत्री रहे, उन्होंने पद से इस्तीफा दे दिया है और सपा का दामन थामने जा रहे हैं। तो भाजपा को बड़ा झटका लगा है और इन्हें मनाने का प्रयास भी किया जा रहा है। मैं आपको बता दूं, अखिलेश ने स्वागत किया है, लेकिन इधर मनाने का भी प्रयास किया जा रहा है। कुछ लोग कह रहे हैं कि इन्हें टिकट नहीं मिला, इनके परिवार को टिकट नहीं मिला, इसलिए भाजपा से इन्हें हटा दिया गया है, ये भाग कर जा रहे हैं। तो जब भैया ये भाग कर जा रहे हैं, इन्हें टिकट नहीं मिल रहा है, तो आप लोग क्यों मना रहे हैं? यानी कि BJP वाले क्यों मना रहे हैं? यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि डैमेज कंट्रोल शुरू, शाह को हालत संभालने की जिम्मेदारी। तो केशव, स्वतंत्र देव सिंह और बंसल ने नाराज मंत्रियों और विधायकों से फोन पर की बात। तो इनके द्वारा मनाने का प्रयास किया जा रहा है, इनके मंत्री संतरी सब लगे हुए हैं मनाने के लिए।
इधर इनके अखिलेश यादव के सभी लोग स्वागत करने पर लगे हुए हैं। तो अब की बार चुनाव बहुत ही अहम है 2022 का। अब 2022 में कौन सत्ता में आता है, किसकी सरकार बनती है, यह तो वक्त बताएगा, लेकिन इतना मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो कद्दावर नेता है वे सभी पार्टी छोड़ छोड़ के जा रहे हैं। अभी कम से कम 10 से 13 विधायक जो है सपा में शामिल हो सकते हैं। तो इधर से अमित शाह के द्वारा सपा पार्टी के विपक्षी दलों के विधायक को अपने में जोड़ने की बात कही जा रही है। अब कितना सफल होते हैं तो देखने वाली बात होगी। लेकिन हाँ, इनका कहना है, स्वामी प्रसाद मौर्य का कहना है कि पिछड़ों के हक का, दलित के हक का हनन हो रहा है, कोई सुनवाई नहीं है, ऐसा इनका कहना है। फिलहाल देखना होगा आगे क्या होता है। एक और महत्वपूर्ण खबर है, एक दिन में मिले 440 नए कोरोना मरीज, सक्रिय केस 2000 के पार, एक साल से कम उम्र का बच्चा भी संक्रमित, तीन दिन में मिले 1000 मरीज। तो यहाँ पर पूरी खबर दी गई, वाराणसी की खबर है। स्थिति बहुत ही गंभीर है, तो आपको सतर्क रहना है जिससे कोविड महामारी से बचा जा सके। एक और महत्वपूर्ण खबर है विधानसभा चुनाव को लेकर। विधानसभा चुनाव को देखते हुए चुनाव आयोग ने चौदह कुलवाई ब्रीफिंग मीटिंग तिरपन आई अधिकारी पर्यवेक्षक बनाए गए हैं, जो कि अब तक की सबसे बड़ी खबर है। वर्चुअल की होगी मीटिंग, अधिकारियों को समय और तैयारी के साथ शामिल होने के निर्देश। एक और महत्वपूर्ण खबर है, हर परीक्षा में सेंधमारी नकल माफिया पड़े भारी। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, यूपी टीईटी परीक्षा हो, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती हो, अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती हो इत्यादि भर्तियों में धांधली करने का प्रयास किया गया। दरोगा भर्ती में धांधली करने का प्रयास किया गया। अब धांधली हुई या नहीं हुई या जांच का विषय, इस पर जांच होनी चाहिए और पुष्टि भी होनी चाहिए कि धांधली हुई है नहीं। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में घोटाले का बात सामने आया, पहले स्वीकार नहीं कर रहे थे, उसके बाद अड़सठ हज़ार अड़सठ सौ सीटों पर नियुक्ति देने की बात की, मामला कोर्ट में चला गया, उन्नीस हज़ार सीटों की मांग चल रही है। और यहाँ पर देखिए विक्की खान का क्या कहना है, भर्ती प्रक्रिया को पारदर्शी तरीके से संपन्न कराने में सरकार पूरी तरह से विफल रही। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती टी टी पी जी टी दो हज़ार इक्कीस और हाल ही में आयोजित टी टी इसका सबसे बड़ा उदाहरण है। हाल यह है कि परीक्षाओं में धांधली के खिलाफ छात्रों को सड़क पर उतरना पड़ा, यह पूरी तरह से सिस्टम की नाकामी है। यहाँ पर विक्की खान लिखा हुआ प्रतियोगी मोर्चा अध्यक्ष, निष्पक्ष तरीके से हुई परीक्षाएं, सभी भर्ती परीक्षाओं में सूचना का अभाव रहा। यह कहना सही नहीं है कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ बेसिक शिक्षक भर्ती परीक्षा, असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा, लोक सेवा आयोग की लगातार भर्तियां बिना किसी दाग के पूरी तरह से निष्पक्ष तरीके से संपन्न हुई हैं। जहां तक टीईटी पेपर लीक बात है तो इसमें सरकार की त्वरित कार्रवाई की, पीएनपी सचिव तक को गिरफ्तार किया गया। टीईटी का पेपर राजस्थान सरकार को बदनाम करने के लिए आउट कराया गया। मैं आपको बता दूं, जांच फैक्टर बहुत अहम रोल निभाता है।
मैं आपको बता दूं, वर्तमान सरकार जो है उनके मुख्यमंत्री जी ठाकुर हैं, आपको भली भांति मालूम होगा। और उत्तर प्रदेश नहीं, सभी राज्यों में, कई राज्यों में जांच फैक्टर बहुत ही महत्वपूर्ण होता है और जातिगत वोट पड़ते हैं। अभी आप देखिए, मायावती के सपोर्टर ज़्यादातर उनका कोर वोटर जो होता है वह एससी होता है, दलित होते हैं। मुलायम सिंह यादव के जो कोर वोटर हैं यादव हैं और ओबीसी वर्ग भी है, ओबीसी में यादव भी आते हैं। और मैं आपको बता दूं, वर्तमान सरकार के स्थिति को देखते हुए ऐसे ठाकुरवादी भी सरकार बोला जा रहा है कि ठाकुरों की सरकार है। और यहाँ पर जो कह रहे हैं निष्पक्ष तरीके से भर्ती हुई, इनका नाम है Atendra Singh, A V V V. तो आप ए वी वी पी, आपको मालूम होगा ए वी पी क्या है, तो मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर साफ साफ देखिए लिखा हुआ, मैं मार्क कर दूं, मार्क दिखाई नहीं देगा, यहाँ पर लिखा हुआ ए बी वी पी। तो अगर ठाकुर हैं तो वर्तमान सरकार की बात हो रही है, ब्राह्मण है तो दोनों तरफ बात हो रही है, एससी हैं तो सपा बसपा की बात हो रही है, बहुत कम BJP की तरफ आकर्षित है, मुस्लिम है तो सपा बसपा की बात हो रही है। तो देखिए, जांच फैक्टर बहुत ही अहम भूमिका निभाता है। अब ये कोई कह दे कि आप गलत बोल रहे हो, भैया ये गलत नहीं है, ये कड़ुआ सत्य है। और मैं आपको बता दूं, जब मैं वीडियो बनाता हूं, अपलोड करता हूं, सही बात बोल देता हूं। देखिए, मैं कहता हूं कि रोज़गार की जो बात करेगा, sarkari naukri की बात करेगा, डेवलपमेंट की बात करेगा, उसी का मैं साथ दूंगा, उसी के बारे में सही बोलूँगा। और जो गलत तरीके से गलत नीतियों को अपनाएगा, मैं उसका विरोध भी करूँगा। जब ऐसा मैं बात बोल देता हूँ तो कहते हैं आप सपा समर्थक हो, आप बीएसपी समर्थक हो, कांग्रेस समर्थक हो। भैया गलत तरीका नहीं होना चाहिए, नीतियाँ गलत नहीं होनी चाहिए और भर्ती में पारदर्शिता आनी चाहिए, भर्ती समय से पूरी होनी चाहिए। साढ़े चार लाख का आंकड़ा तो दे दिया गया समाचार पत्रों में, लेकिन पूछना जरूरी है कि यूपी ट्रिपल एस सी में कितनी भर्तियां कंप्लीट हुई, कितनों को ज्वाइनिंग मिला है, पूछना जरूरी है। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में घोटाला हुआ है या नहीं हुआ है, पूछना जरूरी है। यूपीएसआई भर्ती में सेंधमारी करने का प्रयास किया गया नहीं, अभ्यर्थियों ने जब भर्ती रद्द करने की बात कही तो उन पर मुकदमा दर्ज कर दिया गया। तो इस तरह की स्थिति उत्तर प्रदेश में देखने को मिल रही है। अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती की बात आप लोगों को मालूम होगा। तो अभी देखिएगा, मेरे में जो सबसे ज़्यादा कमेंट आएगा, कुछ ब्राह्मण और गुप्ता भी कोर वोटर BJP के माने जाते हैं, तो कुछ गुप्ता, कुछ ब्राह्मण और कुछ ठाकुर। ठाकुर ज़्यादा, ठाकुर तो सौ में नब्बे परसेंट, और ब्राह्मण फिफ्टी परसेंट और गुप्ता नब्बे परसेंट। अभी देखिए कमेंट किस तरह से करेंगे, मतलब कि सही बात बोलने पर भी पाबंदी लगाने का प्रयास किया जा रहा है। उनका कहने का मतलब है जो सरकार कहे वही कर। तो भैया मैं निष्पक्ष तरीके से जानकारी दूंगा, बुरा लगे तो चैनल अभी अनसब्सक्राइब करके चले जाओ। लेकिन जो युवाओं की बात नहीं करेगा, नई शिक्षक भर्ती की बात नहीं करेगा, रोजगार की बात नहीं करेगा, डेवलपमेंट की बात नहीं करेगा और हिंदू मुस्लिम करने का प्रयास करेगा, भैया जहाँ धर्म पर वोट मांगने का प्रयास करेगा, तो भैया उस खबर को मैं नहीं दिखाऊंगा। मैं इतना कहूँगा कि जब भी चुनाव हो तो निष्पक्ष हो, जाति धर्म से विपरीत हो, अलग हो और हमेशा डेवलपमेंट की बात हो, विकास की बात हो, शिक्षा की बात हो, रोजगार की बात हो, इस पर अगर चुनाव होता है और जो पार्टी बोलेगी उसी का समर्थन करूं, उसी के बारे में बोलूँगा, क्योंकि मैं जाति धर्म से दूर रहता हूं, मैं भी ब्राह्मण हूं, लेकिन ईमानदारी से जानकारी दे रहा हूं। अगर वर्तमान सरकार के द्वारा sarkari naukri, रोजगार, डेवलपमेंट भी बात किया जाएगा, बताया जाएगा यहाँ यहाँ मैंने काम शुरू किया, यहाँ यहाँ पूरा कर दिया, तो अवश्य इस चैनल के माध्यम से ही दिखाया जाएगा, लेकिन ऐसा कहा जाएगा तब। तो निष्पक्ष जानकारी के लिए आप हमसे जुड़ सकते हैं। अगर आपको इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी चाहिए तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।